कुरोना गो नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपके आपके अपने यूट्यूब चनल फिशिक्सेम पर मैं राज आरियन आपका फिर सवागत करता हूं और मैं आज लेकर क्या हूं आपके लिए लए डैंप्ट हार्मोनिक मोशन ये एसेचम का जो पूरा सिरीज था वीडियो लेक्चर का उसके कंटिनिवेशन में ये दो-तीन वीडियो अभी आज बैक टू-बैक आने वाले हैं डैंप्ट हार्मोनिक जोसन का आज मैं सिर्फ और सिर्फ डेरिवेशन अभी वाले इस देख सकते हैं, देखिए, मजे लिजिए, जादा मतलब अगर इंट्रेस्ट है थोड़ा नोट बनाने का तो नोट बनाएए, समझने को कोशिच कीजिए कैसे डेरिवसन किया जा रहा है, और थोड़ा मैथेमेटिकल जादा ही टॉपिक हो जाएगा यह, ठीक है, मतलब कम्प् लेट नहीं करते हैं, स्टार्ट करते हैं, तो समसे पहले बात करते हैं कि Damped Oscillation के पहले हमारा SHM कैसे काम करता है, तो SHM के लिए हम लोगों ने माल ने देखा है कोई मेरे पास इस Spring Block System है, एक Spring है और इक Block है, इसका मास है M, और यहाँ पर Spring Constant के दिया हुआ है इसका, और अग यहां पर हम बोल देखिये पूरा system जो है यह हमारा पूरा system vacuum है किसी क्या यहां पर vacuum है यानि किसी भी तरह कोई भी obstacle प्रेजेंट नहीं है यहां पर तो हम यह कहेंगे कि इस वाले का जो यह वाला body है यह वाला body अपने mean position के around यह इस तरह system करेगा और इसका यह यह सको करते थे maximum amplitude a और यह भी amplitude a हो जाएगा और यह continue करते रहेगा infinite time तक इसका time period क्या रहेगा 2 pi root over m upon k यह नहीं होता था याद है इसका time period हो जाएगा और यह infinite time तक यह ऐसे ऐसे oscillate करते रहेगा इसको हम लोग free oscillation करते हैं बट ऐसा present अगर हम लोग अगर देखें कि हमारे nature में कुछ इस तरह का situation होता नहीं है यह continue चलेगा नहीं ऐसे ऐसे करेगा सुर्वात्मत करेगा बहुत अच्छा इससे उसका time तो damp कर जाता है रूक जाता है यह जूला-जूले होंगे हम देखते एक आदमी है ना जूला अपने से मिना मतला ऐसे बैठा हुआ है किसी बंदे ने उसको खीचा एक साइट से और ऐसे छोड़ दिया छोड़ा तो बस वह जो पकड़ा पहला बार में तो यह हो जाएगा उसका तो ऑसीलेशन क्यों ऐसा उसका मतलब डिक्रीज क्यों करता चला गया पहला सवाल यह बहुतों के दिमाग में हो गई कहीं ना कहीं बाहर में सर हवा है पार्टिकल है ड्रैग फोर्स लग रहे है ना हवा है बिसको सिटी है हवा बिसको मीडियम है और विसको सिटी वो जनेरेट कर अगर पानी में अगर कोई बढ़ी को अगर हम इसी सिस्टम को अगर पानी मीं डाल देहां थीछ ना यह आजाए बन्ना ऑि और ताग गोलें के इसका ड्रौ फ्रिकूर्स्य एगा बिसकस फोर्स लगा देगा यहां पर, जो की एक तरस इसका Fricson का काम करेगा, थैना, तो वो एक Extra यहां पर फोर्स लगेगा, हम तो यहां पर कहीं यह Body HHM इस भी कर रहा था, क्योंकि यहां पर कहीं न कहीं एक Restoring Force लग रहा था, जिसका value था माइनस में के एक लेकिन अब एक नया फोर्स यहां पर लगेगा जिसको हम कहा देंगे ड्रैग फोर्स क्या कहा देंगे इसको ड्रैग फोर्स जो कि हम लोग जानते हैं स्टॉक लौ से हम लोग पड़े वे थे स्टोक्स लॉक्षा यह बरावर 6 पाई इटा आर इंटू विलो स्टी याद है 6 पाई टा आर वी यह लगेगा तो हम इस पूरे स्कों कॉंस्टेंट बोल देते हैं तो इस फोर्स का जो वैल्यू है गा हूँ हम का सकते माइनस में बी भी होगा that's a B and B और ये जो पूरा का पूरा सेनेरियू है आम ये का सकते हैं ये B जो डिपेंड कर रहा है विसकोसिटी पर बॉड़ी के सेफ साइज बगर पर डिपेंड करेगा ठीक है तो ये जो फोर्स है इस फोर्स कोई का दे डेंपिंग फोर्स ठीक है एक डेंपिंग फोर्स क्या है एक ऐसा रसिस्टीव फोर्स है इस बॉड़ी के उपर या पिर ये कोई भी और सिर्टिंग सिस्टम के उपर जो कि उसके अंप्लिट्यूड को घटा रहा है ठीक है अब ये कोई भी हो सकता है रहा है। मैंने एक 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 इसम्पल की और नोब यह है अब ये अब भी इसूख लाई की ओषच का विए होसकता है कहीं पर हिसक्ता है कि कर रहा हो और ही हिस्टैस फोर्स भी इस ईससे इससे कर ने फश्ताए ता ही कि अगर हम लोग पहले पर्द ऐसे चम्में क्या। के F जो है वो बराबर M A होता था तो बहुते थे जो माइनस में K X आ रहा है वो M A हो गया। और यहां से हम लोग Acceleration का एक Relation निकालते थे, Acceleration एक्वल्टी की आता था, कि लिए रोगया दिमांग बैठिया यहां तक बात कि ड्रैग फोर्स या डैंपिंग फोर्स क्या है external obstacle है किसी भी बॉडी को movement से रोक रहे के लिए ठीक है अब चाहो तो कुछ-कुछ कॉपी कर सकते हो यह तो हम इसको इरेज कर रहे हैं ठीक है तो जैसा कि भी हम लोग देखें कि यहां पर है न इन डैंप्ड ओसिलेशन छोटा-छोटा हम लिख रहे हैं थोड़ा कोशिस करना इसको समझ करके अपने से लिखने का ठीक है इन डैंप्ड ओसिलेशन देयर इस टू ताइप ओफ फोरसेश एप्स अंदर ओसिलेटिंड सिस्टम फर्स्ट वन जो हम लोग पढ़ते आए कि रिस्टोरिंग फोर्स होता था याद है रिस्टोरिंग फोर्स अभी हम बात किते रिस्टोरिंग फोर्स एफ बरावर माइनस में के एक्स क्या था एफ बरावर माइनस में के एक्स क्या था इस्प्रिंग कॉंस्टेंट दूसरा है हमारे यहाँ पर डैंपिंग फोर्स अना तो f जो है यहाँ पर इसको हम कह सकते है f1 होगा यह f2 कह सकते इसको यहाँ से जगे हम इसको कहेंगे minus में b भी यह कहां से आ from stokes law अना stokes law से आया और यहां से अगर हम यह b कह देते B जो है हमारा यहां इसको करते हैं Damping Constant Damping Constant अच्छा अगर Damping Constant हमको B है यहां पर दिया हुआ तो हम B का Unit और Dimension भी निकाल सकते हैं तो B equal to हो जाएगा F upon B यानने के Newton per meter into second हो जाएगा न Newton हो जाएगा force का और इसको जाएगा meter per second ठीक है तो यहां से Newton second per meter हो गया इसको और अगर हम solve करें तो यहां से मिदेगा हमको kg meter per second square Newton को जाएगा force बढ़ाबर MA तो mass into acceleration meter per second square into second upon meter meter से meter खतम हो गया second second खतम हो गया तो kg per second इसका आगया B का Unit और इसका dimension क्या हो जाएगा dimension क्या हो जाएगा देखो kg का M नीचे में T है M T minus में 1 यह हो गया हमारा damping force का relation है जो भी आ गया अब हम यहां से use कर सकते हैं for damped oscillatory system ठीक है from Newton's law of motion simple हम जानते कि F बराबर होता है M A इन पड़े है F equal to M A होता है कितने सारे force लग रहे है F1 लग रहा है F2 लग रहा है और जो इस बाड़नी को accelerate कर वा रहा है पहले क्या था सिर्फ यही था जिसको हम लोग M A लिखते थे अब यह भी आ गिया है नया drag force किया हम इसको भी add करना पड़ेगा F1 हो गया मारा प्रास माइनस में KX और यह हो गया माइनस से भी इक्वल टू हो गया mass into acceleration हम एक काम कर सकते हैं इन सब को उधर बेज देते हैं तो equal to 0 हो जाएगा तो जाएगा M A पलस KX पलस B B equal to 0 और हम इसको लिख सकते हैं M into acceleration क्या लिख सकते हैं D square इसको differential equation में हम लिखना चाहता है differential equation form में इसको क्या सकते हैं D square X upon D T का square लिख सकते हैं पढ़ें ना acceleration को double derivative of X लिख सकते हैं और यहां से हो गया K को हम अभी बाद में लिख लेंगे इसको पहले हम इसको लिख लेता है D into B के जगाए पे D X upon D T अपलस में यहां से हो गया KX equal to 0 This is your differential equation for damped harmonic motion यह क्या हो गया differential equation for damped harmonic oscillation है एकदम simple चीज है यहां तक मैं किसी को कोई दिक्कत आगे हो तो बताओ भई मैं बहुत simple सा काम की है कि भई दो तरह के force हैं हमारे पास F1 और F2 और जो बीदोनों force है इस body को motion दे रहा है accelerate कर रहा है तो हमने का कि दोनों force में कर रहा होगा तो हमने F1 के जगव माइनस में KX लगाया माइनस भी लगाया जो कि बोल दी है माँ ठीक तो वास इसको इसको इधर भेज़ दिये एककोल डीवी एपाउन डीटी और वी इक्वेल टो होता था यादे डीएक्स अपाउन डीटी तो भी मंगा X का दो दो बार differentiation हो गया ना वी को एक बार differentiate किया और X को दो बार differentiate किया तो double derivative of X with respect to time और फिर यहाँ पर भी था वही डीएक्स बार ना तो प्राक से तो अभी तक अब लोग क्या कैसी खेते में था में मतला डीएक्स अपाउन डीटी का स्कॉएर पलस में बीएक्स अपाउन डीटी अब पलस में के इनटू X equal to zero हो गया एक काम करते हैं में से दोनों साथ डिवाड कर देते हैं यहां से जाएगा डीए स्कॉएर X अपाउन डीटी का स्कॉएर पलस में बीएपाउन M इनटू दीएक्स अपाउन DT पलस में के अपाउन M इनटू X equal to zero हो गया यह हो गया हमारा complete differential equation एक और standard तरीकेस कि हमको इसमें कुछ चीज़ों को हमको late करना पड़ेगा हम बहुत चीज़ों को late से लिखते हैं इसलिए late करना पड़ेगा यहां से b upon m जो दिख रहा है ठीक है हम इसको sake of simplicity एक अच्छा से word होता है ठीक है इंग्रिस में है वैसा हमने इसलिए यूज किया इसको हम इसको 2R मान रहा है और के अपान एम को हम omega square लिख रहे है जो कि हमारा natural angular frequency होता तो omega square यहाद है ना omega यहाद है नेच्छरल एंग्यूलर फ्रिक्वेंसी और यहाद है नो इसको इसको भी यहाद है तो यह हम इसको भी यूज कर सकते है यहां से तो putting these in equation putting this in equation number one है ना equation one तो क्या हो जागे यहाद से d square x upon dt का square plus में 2R into dx upon dt plus omega square x equal to 0 ठीक है यह हमारा differential equation जो बन रहा है हम जो जो भाई 12 पास कर चुक है 12 के हो strength ठीक है उसको कुछ-कुछ समझ में आएगा और जो 11 के उसको कुछ भी समझ में यहां से नहीं आएगा ट्राइ करो समझने का इसलिए मैंने का कि मदब एदम पूरा advanced level का चीज है यह differential equation है ठीक है और इसके equation के solution होते है ठीक है तो हमने जब हमें इसको solve किये जब हमने इस differential equation को solve किया तो हमको जो एक value मिला हमने माल लिया या फिर हम यह कर सकते हैं हमने माल लिया कि का solution है क्या solution है है एना त्लेट दा solution ओफ दिस differential equation is x equal to a e raised to the power alpha into t में माल लिया कि कोई एक exponential function है क्योंकि यहां पर हर समय velocity के कारण damping हो रहा है तो हमने माल लिया exponential function है और उसे कुछ ना कुछ argument कि सुरुआत में है value इसको maximum value का सकते है है यहां पर रखा हुआ है ना ऐसा कुछ है हमने assume कर लिया यहने कि अगर हम इसको इसमें put करेंगे यहने उसको differentiate करके यहां पर रखेंगे और double differentiate करके यहां पर रखेंगे इस पूरा का पूरा वैलू का जो जीरो होना चाहिए अगर हम करते हैं यह equation इसको इसका solution है तो यह चीज इसको satisfy करना चाहिए सिंपल है इतना तो बोटा मोटी बात समझ सकते हो ना कि यह बाई यह चीज नहीं तो हम लिखें है कि इसका solution है तो इसको differentiate करेंगे तो double हम यह put करेंगे देखें जीरो आदाएगी नहीं आता अगर आ गया तो बल्ले बल्ले कोना भी चाहिए ना 00 तो देखते हैं dx upon dt बराबर क्या हो जागा इसका तो ए इसको दिवार संथिंग का सब्सक्राइब तो इसको differentiate करना पड़ेगा तो सिधा सी रिख सकते हैं क्या ए अलफा फिर से अलफा जागा है आपसे अलफा का स्क्राइब अब हम इसको क्या कहेंगे इसमें अगर हम पूट करें जीरो होना चाहिए है ना तो ना तो तो पूटिंग थीज वैल्यूज इन एक्वेशन तू का सकते हैं ठीक है एकवेशन नमर टू तो क्या क्या हो जागा है यहां से डी स्कॉाइर एक लिख सकते हैं हम यहां से क्या लिख सेंगे ए अलफा स्कॉाइर ए रस्टु दिपार अलफा एंटूटी है ना अब प्लस म टू आर और इसके जगह पर क्या लिख सकते हैं ए अलफा ए रस्टु दिपार अलफाइंटूटी अब प्लस ओमेगा स्कॉाइर एक्स के जगह पर ए रस्टु दिपार अलफाइंटूटी इक्वल टू जीरू होना चाहिए अगर यह जीरू हो रहा है तो कुछ-कुछ में ओमेगा स्कॉर इक्वल टू जीरू आ रहा है अब अगर हम इसको माल लिए कि यह यह तो यह चीज है हमारा यह दो को एपार अलफाइंटूटी यह तो हमारा एक्स है और यह जिरू हो नहीं सकता क्योंकि अगर एक्स ही जीरू हो जाएगा तो दिप्रेंशन तो बगर बेकार रहे बात यह 0 नहीं हो सकता यह जीरू हो सकता है यह जो कि यह को ओडिटी के को सन बन भी रहा है आलफा में तो हम यह कहा सकते है यह ए यह यह जिद्वार आलफा इटी चांट भी 0 ठीक है हैंस अलफा इसक्वार प्लस में 2R इंटो अलफा प्लस में ओमेगा स्क्वार मस्ट बीकुल इकोल जीरू अनीट एज इगिव यू तो डिफिन टू डिस्टिंट एक इक सलुशन सेन लाँ उस एक्क्वेशन पे यार स्लूशन पर बात कर सकते हैं जो बात करते हैं तो हम इसको हेज्ड अर नहीं करने और इसको एंग आरक प्लस में तो ओर लपा पलस में चुक् enorm Sau सबस्क्र देख सकते हैं अलफा कोछें में माइनस में नहीं हो ज़एगा 4R square minus 4AC यानि कि 4 omega square upon 2 into A1 4 common आ रहा है तो 2 कट जाएगा तो alpha का value क्या क्या आ रहा है यहाँ पर यह वाला हिस्सा में कुछ नहीं दिख रहा होगा इसलिए हम इसको छोड़ने है alpha equal 2 आ जाएगा यहां से 2 कट जाएगा यहां तो को है न यह खतम होगा तो मेरे पास का बज़ाएगा minus में R plus minus root over R square minus omega square यानि का alpha के 2 values आ रहा है तो alpha 1 का value भी आ रहा है minus में R plus root over R square minus omega square और alpha 2 का value भी आ रहा है minus में R minus root over R square minus omega square यानि का alpha के 2 equation आ रहा है इसका मतलब यही है कि जो alpha है इसके दो इक्वेशन आ रहे हैं दो value आ रहे हैं हमारे पास तो kis canad submit do alpha के हिसाब से depend कर रहा होगा फिर समझना है मेरा बात को alpha जो गिना कहीं हमारा byx the द्ध कहीं न कहीं आलफा के साबसे दो equations पे depend कर रहा होगा हम उसको लिख रहा हो तो है ना, let x equal to, है ना, a1 e raise to the power alpha 1 t, यहाँ पर a था, हमने यहाँ पर a1 लिख दिया, बादे हमें इसाब को निकालना पड़ेगा हमकोई, a2 e raise to alpha 2 into t, मालब 2 alpha है, इसलिए हमने उसके इसाब से 2x लिख दिया, दोनों का समेशन ही हम आ रहा है, यहाँ पर x आ रहा होगा, तो चल a2 are constant, है ना, यह एक arbitrary constant है, है, इसको अम्माल लेते हैं, तो x का value क्या आ गया है, यहाँ से हमारे पास, a1, थोड़ा और अर्बेटर तरीके स्लिख सकते हैं, यहाँ से, हम इसको हटा दे रहा है, तो x का value आ जाएगा, है ना, x का value आ जाएगा, a1 e raised to the power, alpha 1 के जाएगा भी यह पूरा लिखना पड़ेगा, क्या के लिखना पड़ेगा दोखो तो, minus में r plus root over r square minus omega square into t plus a2 e raised to the power minus में r minus root over r square minus omega square into t. This is your solution for this complete differential equation, ठीक है, यह इस differential equation का solution रहा, लेकिन इसमें अब हम को यह अभी तक नहीं पता है, कि x में a1 और a2 में क्या क्या relation हो सकता है, और even r1, r2, r square minus omega square के उपर यह बात बैठेगा यहाँ पर, क्योंकि इसके value भी अगर हम बोलने के यह positive है, 0 है, negative है, पड़े था नहीं, यह under root का value है, यह 3 data ले सकता है, greater भी ले सकता है, 0 भी ले सकता है, और negative भी ले सकता है, उसके तीन values भी आएंगे, जिसके ओपर हम को study करना है, ठीक है, पहले यहाँ तक तो copy करो, ठीक है, फिर से देख रहते हैं क्या क्या हमने किया यहाँ पर, जो differential equation हमने लिखा था भी, है ना, यह ma plus bb, plus kx equal to 0 हो गिया, a के जगा पर d square x by dt, और m से हम सिर्फ divide किया है यहाँ पर, और यह जो चीज है, हमने bym को मान लिया 2r, यह sake of simplicity के, जो कितना कचड़ा हो दे आ रहा अगर हम bym यह divide दिवाइड वाला term लेंगे तो और कितना तबाही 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 था पर एक कुछन आएगा, इसलिए बस simplicity करने के लिए, अब बोलोगे 2r कहे लिए, तो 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 यहाँ से 4 common नहीं आता, बस इसलिए और कुछ नह हम सबको हटा ही लेंगे, यह साब आर तो आही रहा है ना, इस सबको बस हटा नहीं है, यहाँ से by2m, put कर लेंगे, कर लेंगे, तो हमने इसको माल लिया, 2r, इसको हमने माल लिया, omega square, और हमने यहाँ से put कर लिया, इसको put करके हमने माला, कि x जो है, ए इसलिए alpha into t, इसका solution ह है, तो हमने इसको differentiate किया, इसका double differentiate किया, और इसके value आए, हमने इसमें put किया, बोले कि अगर तुम बोल रहे हो कि तुम solution हो, तो तुमारे इस सारा value भी इसको satisfy करना चाहिए, हमने इस सारा value कर वाया, तो हमको alpha के 2 value मिल गए, और उसके हिसाब से हमको x के भी, एक लंबे तो अभी तक हम लोग देख चुके हैं, यह हमारा result आचुका है, x का value, तो हम यहां से 3 condition के उपर बात करते हैं, पहला case number 1, ठीक है, धीरे-धीरे करके भी reveal करेंगे, 3 हिसें बात करेंगे, पहला ही हिसा हम मान रहे हैं कि यह जो value है, है ना, r square, जो है, यहां बड़ा है अगर omega square से है, पहला condition हम मान रहे है, if, ठीक है, अगर r square, omega square के बड़ा है, तो इसका मतलब हो गया, इसी को बोलते हैं, over damping, और having damping condition, एकदम समझ में आना चाहिए यह बात बात, अगर हम बोल रहे हैं कि r square, omega square से बड़ा है तो, और हम लोग याद करो, अभी हम लोग सीखे थे, यहां पर से, b upon m को हम माने थे, 2r, है ना, तो r का value क्या होगे, b upon 2m, और omega square को हम माने थे, k upon m, माने थे ना, तो चलो, यहां से put कर सकते हैं, तो b square, sorry, r square के जीवर क्या put कर लेंगे, तो b square upon 4m, बड़ा हो ज इस condition को ही कहेंगे, heavy damping या over damping condition, अब इस पूरे कहानी का मतलब क्या है, कैसे relay करेगा यह चीज, इसको समझना है, कि अगर यह ऐसा होता है, तो यह जो पूरा value है, एक दाम एक करके समझना है, यह value positive रह जाएगा, अन्दर का जो r square बड़ा है, अब बड़ा चीज में छोड़ तो यह negative हो चुका है, देखो, e power something जो भी वो तो negative है, इसमें किसी को को दिखत रहें है, यह भी negative और यह भी negative है, अब इस पे देखते है, यह minus में r already है, क्या इसका value, यह value negative है क्या, देखो तो, r square में omega square घड़ रहा है, तो यह जो value आएगा, यह जो पूरा value आएगा, root over, य हम यह का सकते हैं, इस कहानी से, root over r square minus omega square, लेसर देना रहा जाएगा, क्योंकि इसमें r square में square घड़ी रहा है, तो कुछ भी value आएगा, वो हर समय r से चुटा ही आएगा, क्योंकि r square तो कभी पहुंच नहीं पाएगा, तो उसका root तो हर समय r चुटा ही आजएगा, अगर यह तो यह तो value कभी भी हर समय, कभी भी positive हो नहीं सकता, 0 भी नहीं हो सकता, यह सिर्फ negative होगा, यह भी negative है, और यह भी negative है, इसका मतलब क्या हुआ, कि इस पूरे कहानी में कि x जो है, x में exponential का जो power आ रहा है, वो हर समय negative है, x में जो exponential का power है, वो हर समय negative है, x में जो exponential का power है, वो negative है, इसका मतलब क्या हुआ, कि पहले यहीं समझें, इसका मतलब यहीं हो गया, कि the power of exponents are negative, इसका मतलब यहीं हो गया, कि x is continuously decreasing ठीक है, until goes to zero, यह हर समय x घटते ही चला जाएगा, कुछ इस तरह से, अगर हम हम इस condition को ऐसे दिखा है, कुछ इस तरह से चलेगा यह, टाइम के साथ में, सुराद मालत एक ट्रूर्टी को हमने यह शिलेट करवाया, यह गटते, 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 जिर, हो जैगा, ऐसे यहाँ खतम हो जाएगा अगरे श्रीलेट नहीं करेगा टोटल एनर्जी वेस्ट इसके पास इतना एनर्जी रहेगा ही नहीं कि यह फिर से इतना नीचे जाया और फिर से वापस है ऐसा कंडिशन बनेगा ही नहीं और इसी कंडिशन को कहेंगे heavy damping, फिर समझने आपर हुआ क्या फिर देख लो पहले, b square है पहले आप बात तो यही समझ लो, over damping condition में कि r square बड़ा होगा omega square से, इस condition में b square बड़ा हो जाएगा 4mk से और जो root over r square minus omega square है, वो छोटा हो जागा r से तो इसका मतलब यह जो हो गया है, कि हमारा जो exponent का power है, वो हमारा negative हो गया, और exponent का अगर power negative of something mal until f9 to t आ रहा है, a something जो भी आ रहा है, x, ऐसा कुछ आ रहा है तो यह इसका जो grab बनत है, वो हर समय ऐसा ही बनता है यह बोल रहे है, x खुद हमारा ऐसी, यह इस path को follow कर रहा है, exponent वाला, ऐसा पला path को, और यह decrease करता चला जाएगा, यह इसी path को follow कर रहा है यह exponential कर बन जाएगा, यह एक्सपोनेंटियल कर कभी भी negative नहीं होता है, यह हर समय positive भी रहेगा, यह value हर समय positive रहेगा, इसका exponent का power negative है, यह negative है, इसका मतलए यह पूरा system यह हर समय positive रहेगा, और अगर यह positive रहेगा, तो negative जब एक्स पहुचा ही नहीं, तो negative एक्स तो बनेगा नहीं ना, बात समझ में नहीं आरे बत, दोको, यह बैठा की जमाह की में बैठा, एक्स positive है, हर समय समय कितना भी बड़ा हो जाए, एक सिर्फ positive रहेगा, कभी भी negative नहीं आएगा, इस condition को ही करते हैं, ओभर damping, यह एक body में हमने जैसे ही उसको oscillate करवा, वह इतना जादा viscosity था, कि उस body को oscillate करने ही नहीं दिया, मीन questions पर ही आकर के, पहुच करके ultimately खतम हो जाएगा, वह जहां से छोड़े, करके समझ लो, ऐसे लिख गए, और वह ऐसे छुटा है, ऐसे आगर रूख गया, वह यह नहीं किया, वह यहां से निकला, ऐसे छोड़े जो है, वह सिर्फ यहां आगर के बैठ गया, ठीक है, तो इसी कंडिशन को कहेंगे, ओबर डेंपेंग, ठीक है, अगले कंडिशन की तरब बढ़ते हैं, है ना, चलो, उसो क्रिटिकल डेंपिंग बोलते हैं, पर इसको कौपी कर लो, अच्छे से, तो case number two के उपर बात करते है critically damping वाले condition के उपर critically damping condition क्या हो जाएगा कि जो अभी था हमारे पास r square वो बड़ा बराबर हो जाएगा omega square के इसका मतलब यह हो गया कि b square बराबर हो जाएगा 4 m k k और इस condition को बोलेंगे critical critically damping damping condition यह सबसे कमाल का है ठीक है वो देखे होगे door hydraulic door बगर देखे होगे गेट को ऐसे खोड़ते हैं ऐसे मिलब छोड़ते हैं तो वो डोर अपने आप जो बंद होता है अपने आपने ही ऐसे सपोज करे डोर है ऐसे कि आप छोड़े तो आईस्या आता है तो बहुत जटकेस आता है नहीं दिखा ऐसे तो आया ठीक है यह पर एक और होता है sock absorber सुने होगे car वगर में sock absorber होता है तो वो कहा होता है कि अगर गाड़ी में लसने हैं ऐसे से कर रहा है गाड़ी दिख रहा है तो बाइक वगर में भी sock absorber आफे सुने लगे होते हैं उन सब में sock absorber का काम यही वहता है कि वो Sock absorber भी रहा है थीरे-थीरे करे नीचे लेके आ रहा है त्राक से नदी लेख रहा है वो उसको आइसा कर देता है कि उसको Sock नहीं लगे है ना तो यह तुरंत, उसको oscillate नहीं करने देता है, पहला बात यह समझे लो, एक तो था over damping वहाँ पर oscillate नहीं हो रहा है, बट एक critical damping वाले condition में, तुरंत, है ना, जैसे maximum reach किया है, उसको तुरंत नीचे करने कोश करता है, नीचे से पहुंचा तुसको तुरंत फिर back उपर लगे आएगा, इस condition को बोलते है, critically damping condition, और यह तब होगा जब कि B square बराबर हो जाएगा 4M के, यह possible नहीं है, B square बराबर नहीं होता है 4M के, तो हम यहाँ पर रिखते हैं, omega square, sorry, R square minus omega square जो है, यह बहुत small value होता है, है ना, that is approximately equal to H square का दो, H square, H is very very small, is it okay, हमने यह माल लिया, तो अभी तक हमारे पास X का जो value था, वो गया था, A1, E raised to the power, minus में R, minus, sorry, plus में, root over, root over जो भी था, इसके जाएगा, H लिख सकते हैं, into T, लिख सकते हैं, ना, अरे, root over R square minus omega square बराबर हो गया, इसी को हम लिख देते हैं, H square, तो यह हो गया न, हमारे पास H, यह हो गया, इसके जिए अब हम H लिख दिए, अब, plus में, A2, E raised to the power, minus में, R, minus में, H into T हो गया, ठीक है, यह होता है, तो इसको थोड़ा और बेटर तरीके स्लिख सकते हैं, थोड़ा यहाँ, exponents का U जाएगा, तो हम थोड़ा लिख सकते हैं, इसको minus में, R into T, plus में, H T, चलो, एक step बढ़ा दे रहा है, A2, E raised to the power, minus में, R T, minus में, H T हो जाएगा, और इसको थोड़ा और बेटर तरीके स्लिख सकते हैं, E पर पावर, यह जो है, पलस होता है थी, into जाता है, ना, A1, सब, A1 तो ही है, E पर पावर, H T, plus में, A2, E पर पावर, minus में, R T, into, E पर में, H T हो जाएगा, यहां से हमको दिख रहा है, E पर पावर, R T को मना रहा है, minus में, R T को मना रहा है, यहां सब के, A1, E पर पावर, H T, plus में, A2, E पर पावर, minus में, H T, ठीक है अब एक हम लोग 11 में पढ़ रहे होंगे या पिर 12 में आए तेलर्स एक्सपेंशन सीरीज होता है कुछ है ना टेलर्स एक्सपेंशन शीरीज होते हैं यह ना तो यह पर पावर एक्स का वैलू जोता है उसके इसाब से 1 ना प्लुस जो है एक्स बाइवन टैक्टोरियल है ना प्लस एक्सफफटोरियल प्लस ऐसे इसे होता ऐस 對 two val प्रेटे बाइट कुब टीका थतरी अरे ओब बावर मैनास में एक्स इकवल टू एक्से मान डिकना है तो x by 1 factorial x का स्क्वार जाएगा positive तो यहां से एक स्का स्क्वार बाइ 2 factorial फिर यहां पर x का negative आ जाएगा एक सक्क्यू बाइ 3 factorial कुछ इस तरह का value आजाएगा तो चलो हम बाइब बार h t जो है हम इसको भी लिख सकते हैं क्या लिख सकते है 1 plus में h T का wole square by 2 factorial आ呢 plus dot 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 ऐसे कुछ आजाएगा प्लस A2 इंटू 1 माइनस H2 प्लस डोट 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 इसे लिख दिये क्योंकि H हमारे बहुत छोटा है था है H का स्कार तो और चोटा हो जाएगा तिसलिए हम उसको नगिलेक ठीक कर रहे है ठीक है K, okay, okay, A1 प्लस A2 A1 क्या हो गया A1 HT स्री माइनस में A2 HT आजाएगा है न यहांस यह रिलेशन आ गया E पे पावर माइनस में RT और यहांसा आगे हमारे पास A1 प्लस में A2 प्लस में A1 H माइनस में A2H into T तो हम इसे कुछ लिख रहे हैं बस ज़्यादा कुछ बना नहीं यह हम इसको लिखते हैं A और यह हो गया B T लिखो है ना कुछ हैसा बन रहा है तो हमने माल लिया इसको A1 प्लस में इसी के फॉर्मेट में लिखने का बस तरीका हुआ इसको हमाल लेते हैं A और A1H माइनस में A2H को हम माल लेते हैं B तो जो इक्वेशन बन कर क्या रहा है हमारे पास X का वैलू क्या रहा है तो यह हो गया A प्लस B T आ रहा है E पे पावर माइनस में R into T तो कुछ इस तरह का एक्वेशन आ रहा है और जो इसका जो वैलू है यह टाइम का डिपेंडेंट है और टाइम बढ़ेगा तो यह वैलू और रैपिडली डिक्रीज करेगा इसी के लिए इसका नाम है क्रिटिकली डेंपिंग और अगर हम इसको देखें इस पूरे पिक्चर ने यह फिर से देखो यह निगेटिव है यह निगेटिव है पावर निगेटिव है यह आलवेस पॉजिटिव रहेगा यह भी पॉजिटिव है पॉजिटिव कॉंसेंट था यह पॉजिटिव कॉंसेंट था टाइम तो पॉजिटिव रहेगा यानि complete X is always positive, again over damping condition ये भी है, अगर over damping condition है, तो ये फिर से उसी तरह से damp करेगा, लेकिन उससे तेजी से damp करेगा, इसलिए इसका नाम है critically damping, over damping condition क्या हो जाएगा, ये जाएगा ऐसे, तो ये over damping condition हुगा, ये critically damping, तुरंत energy, सटाक से निचा जाएगा है ना इसलिए इसको बोलते है क्रिटिकली डैंपिंग कंडिशन ठीक है यह हो गया हमारा पूरा का पूरा कंडिशन एक्स और ठीक है बीच का रिलेशन समझ में आया इसका यूज कहां कहां होता है सॉक एब्सॉर्बर इन कार पहला और दूसरा नंबर में हो गया दूसरा चीज कहां हो जाएगा अरे अभी तो बता है अ डोर में है ना है है डोलिक डोर है डोलिक डोर में यह इसका रिलेशन यूज होता है तो यह एक कंडिसन-बन कया हम बस देखो यह पूरा का पूरा तरीका येसा कुछ बन रहा है तौं ठीक है उससे हमने कुछ ग्राफ देख लिय ठीक है चलो ठीक है अगला कंडिशन तर्ड कंडिशन देखते हैं जो हमारे लिए सबसे इमपोर्टन ऍम है lighting być मैं ता अब तीसरा वाला है सिलेवस में है इसने बने रहा है बागना नहीं अब तीसरा कंडिशन देखते हैं यह सबसे इंपोर्टेंट है मारा अंडर डैंपिंग कंडिशन under damping condition में क्या हो जाएगा बता दो वही ना r square छोटा हो जाएगा omega square यानि कि b square छोटा हो जाएगा 4mk से इस condition को कहेंगे under damping condition और इस condition में root over है ना इस condition में क्या हो जाएगा root over r square minus omega square जो है ये तो negative हो जाएगा क्योंकि r square छोटा हो गिया यही हमारे सुलेवस में आज रूट में निगेटिव होने का मतलब क्या होता है कि इसमें कहीं नहीं कहीं कॉंप्लेक्स नंबर आएगा और इमेजनरी नंबर वगरा के रोल आएंगे चलो देखते हैं है ना कुछ-कुछ यह दो कैसा हो लिए बोल ची ची को रॉना पकड़ लिया क्या इसको हाथ साफ से धोना है घर में बैठे रहाना है मैं चड़तानी का छेद गिनना है है ओके जा कर रहे हैं चलो आगे देखते हैं तो रूट अबर हम इसको थोड़ा डिफरेंट वे में लिखते हैं माइनस में वन ओमेगा स्कॉयर माइनस में आर इसक्वार है ना तो कुछ ऐसा रिलेशन हम इसको लिख सकते हैं यहां से इक्वल टू थोड़ा बेटर तरीक हें का रूट होता है तो यह हुझा एक स्कॉर हो जैगा है है और ओमेगा मैगा स्क्वैर माइनस में और इसक्वार हो जागा यह पूरा का प्लवन कि अब हम लेट कर लेते हैं आप omega dash हां ना यह omega dash हो गया हम इसको माल ले एक अच्रा जो यह omega dash है तो basically हो गया आसे omega square minus में r square हम इसको omega dash माल ले रहे हैं तो value जो आजाएगा हमारे पास इसका मतलब यह हो गया कि root over r square minus omega square equal to i और omega dash नि हो गया इस पूरे के च्छरिक जगह पे i square का आई निकल गया और इसके जगह पर ओमेगा डैस का वैल्यू है ना आई ओमेगा डैस पूरे का वैलों इमेजनरी नमबर आ रहा है हमको समझ में भी रही है निगेटिव नमबर होना भी चाहिए था तो इसका मतलब यहीं हो गया कि हम एक्स के जगह पर हम जो लिखें के वैल् माइनस में आर माइनस में आई ओमेगा डैस इंटू टी के बारे में बात करना पड़ेगा देखना कुछ गडवड उबड़ना हो जाए एक क्वेशन क्या बहुत लिंदी चलेगा और बहुत कुछ आएगा एक और जी हम लोग उने सीखा था यह समझ में आता है सबको हम इस इसके स्ट्रेड ठीक है तो हम उसका यहां पर आइस दीख रहे हैं वैसा कुछ आएगा ही यहां पर कुछ नहीं है ठीक है वो टूब लाइट का लाइट आ रहा था खेर तो थूड़ा देखते हैं इसमें एवर नीचे लिखते हैं पावर माइनसमे आर टी इंकू ए पावर आयाई ऐंका थी इनकु ऐ पर पावर आइओ पावर माइनसमे आई ओमेगा डैस इंकु टी ओड़ागा ठीक है इपे बावर आई थेटा दिख रहा है आई और यह थेटा के दरूप में लिख सकते हैं इसको वेलू तो और यह चीज नो हमारा कॉंस्टेंट डार है कॉमन तो और बेटर तरीका सिकते हैं यहां से एवन इपे पावर माइनस में आर टी को हम बाहर निकाल दिए यहां सो गया एवन इंटू इस कच्ड़े के जगह पर लिख सकते हैं अजी बजीब सब चीज आने लगा कॉस थीटा थीटा यह ओमेगा डैस टी पलस में आई साइन ओमेगा डैस टी यह हो गया एवन के साथ में रिजल्ट करना ठीक है पलस में एटू कॉस थीटा ओमेगा टी और अगर यहां पर मैनस हो था यहां पर मैनस आ जाता है मैनस में आई साइन ओमेगा डैस टी यह पूरा रिजल्ट आगे हमारे पास ए पर बार सम्थिंग का अगर हम इसको और बेटर तरीके जिखें ए पर पार मैनस में आर टी और अब मल्टिप्लाई ही करते हैं और कुछ दिख नहीं रहा है यहां पर भी दिख रहा है सेम चीज आ रहा है ना तो मल्टिप्लाई ही करना पड़ेगा एक बार कर लते हैं 个as omega dash T plus में a1 into i sine omega dash T minus sorry plus में A2 cos omega dash T minus में a2 i sine omega dash T पस चिर्फ अभी a1 और a2 को हम अंदर भेजें तो यहां से क्या क्या दिख रहा है हमको E π पावर माइनस में 8 T और हमको यहां से दिख रहा है A1 plus A2 cos omega dash T plus I sin omega T दिख रहा है न comment? तो यहां से दिख रहा है A1 माइनस में A2 I sin omega dash T कॉस दिख रहा है साइन दिख रहा है जो नहीं दिख रहा है उसको माल लेते हैं कुछ ठीक है तो हम यहां से कुछ चीजों को लेट कर लेते हैं तो A1 पलस में A2 के जगह पे हम लेते हैं कॉस दिख रहा है साइन माल लेते हैं साइन फाइ माल लेते हैं और इस पूरे कछड़े को माल लेते हैं I times of A1 माइनस में A2 को माल लेते हैं Cos 5 ठीक है? तो put गर लेते हैं तो X का value आजएगा यहां से E पे power माइनस में Rt और इसके जगाप प्रितन साइन 5 याने Cos Omega डास T into Sine 5 साइन ओमेगा डास T into Cos 5 बन जागा यह पूरा result और हम जानते हैं इसका Cos A plus B का formula बनता है E पे power माइनस में Rt साइन ओमेगा डास T प्लस में 5 ठीक है? एक चीज छुड़ गया हम इसको माल लेते हैं A क्योंकि इसको multiple भी एक आएगा हम उसको A यहाँ पर लिए रहे हैं A आ गया यहाँ से ठीक है? यह हो गया X ठीक है? तो पहले यहाँ तक copy करो फिर हम समझाते हैं यह पूरा result में क्या-क्या किये हैं मतलब यह तक समझ में आई गया होगा यह सब कुछ है और हम किये हैं और हमको जो obtain होना था वह लाच चुके हैं इसी पर हमको भी यहाँ से पूरा आगे discussion करना है ठीक है? पहले copy कर लो ठीक है? सिंपल सा चीज था यह under damping condition में हम तीसरा condition को बर्बात कर रहे हैं यह negative वह और negative वह यह पूरा imaginary number की रूप में बात करेंगे इसलिए में को iota introduce करना पड़ा घुमा अगर के हमने iota को रुखा यहाँ पर और हमने माल लेका omega-डेस वराबर यह हो गया है हाँ एक और दिखना पड़ेगा यावर से हमको omega-डेस जो है यह हमने क्या माना है? omega square minus में r square यह माल लिया हुआ है और x सा value यह निकल करके आया है ठीक है? चलो copy करो पहले फिर देखते हैं इस पर discuss करते हैं copy करो तो x का value हम लोग यह लाच चुके है हम इसको दो और बेटर तरीकेस लिख सकते है यह जो a है यह maximum amplitude है a node e raise to the power minus में rt sin omega dash t plus में 5 यह एक equation तो बन रहा है x का हम इसको erase करते रहे हैं यहां से और एक और चीह हमने निकाला है omega dash omega dash का value हो चुका है omega square minus में r square हम अगर put करें इसको थोड़ा 2-3 चीज़ों कच चीज और हम लोगों ने क्या क्या सीखा था b upon m को हमने माना था 2r और omega dash square बराबर k upon m हमने यह माना हुआ था अगर हम यह put out करें तो हमको omega dash का value जो आ जाएगा root over omega square का जगा पे k upon m दिखेगा minus में r square का जगा पे r equal to क्या जगा? b upon 2m है ना? तो b upon 2m का whole square दिखेगा और इसको कहेंगे damping angular frequency damping angular frequency कहेंगे इसको is it okay? थोड़ा हम ink भर करके रखते है गर्मी आ गया corona ने भागा इस ink सूखे जा रहा है बताओ ऐसे चलेगा जी चलो ठीश तो यह जो हमारे पास x का value यह जो चीज आया omega dash का यह formula याद रखना है पहला काम यह damping angular frequency हो गया और इसका value देख लो कितना k upon m यह पूछा जा सकता है direct formula के रूप में भी ठीक है और second number हमको position हमको दिख रहा है x का value क्या दिख रहा है a not e pay power minus में r के जगा प्रिख सकते b upon 2m into t sin omega dash t plus 5 दिखा यह हो गया हमारा x का value और यहां पर यह जो चीज है यह दुखो यह एक SHM है दिख रहा ना साब दिख रहा है SHM इसका frequency omega dash दिख रहा है यहां पर से और इसका amplitude है और amplitude खुद time पर depend कर रहा और वो exponentially घट रहा है exponentially exponentially decreasing with time ठीक है यह दिख रहा है रिख सकते हैं तो 2pi by omega dash के देगा पर हम यह लिख देंगे root over k upon m minus में b upon 2m का whole square और अगर हम frequency of frequency लिखना चाहे तो frequency क्या हो जाएगा यही गुमा देंगे इसको तो क्या हो जाएगा 1 upon 2pi root over k upon m minus में b upon 2m का whole square यह damped harmonic oscillation का frequency बन क्या है ठीक है यह सारे formula हमारे पास important equation आ गया है हमारे पास वो चाहिए था ठीक है और इसका exponentially decreasing amplitude भी दिख रहा है amplitude is the function of time तो अगर हम इसको पूरा का पूरा कहानी में x के जगा पे लिखें amplitude is the function of time और e per power sorry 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 sin omega dash t पलस में phi आ गया है और अगर हमको phi जानना है याद करो अभी पीछे 5 भी हम बताए थे phi क्या था 10 5 बराबर हम लिख सकते है a1 plus में a2 upon a1 minus a2 times of iota है ना यह न था 10 5 a by a sin 5 a cos 5 को डिवाइड कर लो के यहां से 10 5 भी दिख जाएगा हमको is it okay समझ में आया पूरा कहानी में यह पूरा अरे कुछ जगा बचा गी नहीं अभी बचा पहीं लिखने के लिए ठीक है मत सुचना के गातम हो गया यह पहले तो यह पूरा पूरा फॉर्मुला चार्ट हो गिया पूरा मस्त मसाला चार्ट के साथ में खाज़ो और उमीद करते समझ में आया होगा यहां तक अभी तो दुनियादारी बहुत कुछ है चलिए लिख कोपी करो फिर अभी बात करते हैं तो अभी तक हम लोगों ने देखा कि X का वहलू जो आ रहा है वो आ रहा है हमारे पास A is the function of time sin omega dash t plus में phi के रूप में हमको दिख चुका है है ना और amplitude is the function of time जो आ रहा है वो आ रहा है A not e पे पावर माइनस बीटी अपॉन पून तो को यह फर्मूला याद हो जाना चाहिए है ठीक है यह हो गया हमारा amplitude amplitude लब जो oscillation हो रहा है तो का amplitude mean position से जो maximum displacement cover कर रहा है वो किसी भी time पर इतना होगा किसी भी time पर इतना इसका amplitude होगा यह नहीं कि उसकी kinetic energy जो भी इसकी energy होगी जो system के पास energy है है जाद है energy of हम लिख सकते हैं उसको energy of damped harmonic motion यह भी लिख सकते है damped harmonic oscillation energy equal to क्या हो जाएगा energy भी time पर depend कर जाएगा इसका मतला क्यों कि वो भी तो function हो जाएगा half of k a square होगा था तो k is the function of time का whole square लिखना पड़ेगा यहां पर से अगर हम energy किसी भी instant पर लिखे हैं तो हमको लिखना पड़ेगा half k a square यानि कि a nod e पर पावर हो तो यहां पर square कर देंगे तो minus में 2 bt upon 2 m आ जाएगा good तो energy का formula आ जाएगा हम लिख सकते हैं यहां से half k sorry यहां पर भी a nod का square a nod का whole square e पर पावर minus में bt upon m बन जाएगा और हम इसको लिख सकते e nod जो की maximum kinetic energy था इसका यह बराबर हो जाएगा e not e पर पावर माइनस में bt upon m देखो वहां पर 2m था यहां पर सिर्फ m बना है ठीक है यह इसका energy हो गया और यह इसका amplitude हो गया किसी भी समय पर energy amplitude amplitude energy energy amplitude ओके जो भी आ गया अब हमको निकालना है दो-तीन चीज की amplitude का आधा होने में कितना समय लगेगा पहला बात energy को आधा होने में कितना समय लगेगा यहने कि half lifetime निकालना पड़ेगा ठीक है कि heading पहले यह लिखने ना है तो मतलब यह हो गया कि अगर हम बोलें कि at t equal to 0 time पर जो amplitude है वो तो सुरवात में anod है और किसी time t equal to हम कह सकते हैं यह t half है ना यह half lifetime है तो हम amplitude जो लिख देंगे वह आधा हो जाएगा सुरवात का आधा हो क्योंकि amplitude घट रहा है तो हम की जरना जाते यह time कितना है कि amplitude असका आधा हो जाएगा तो चलो हम इसको पूट करते चुकि हमको पता है कि amplitude जो है वह हमको पता है a no e power minus bt upon 2m होता है तो a के जगह पर हम लिख देते है a no by 2 देखो कैसे कसे निकाल रहे है half lifetime और a no e power minus में time के जगह पर capital T लिख देंगे जो कि half lifetime है upon 2m बन जाएगा a no से a no खतम हो गया तो यहां से जो हमको दिख रहा है half दिख रहा है यहां से half equal to e power minus bt upon 2m दिख रहा है यह small t नहीं capital T हो जाएगा ठीक है और कहां से कहां तक नहीं दिख रहा है यहां से यहां से थी कहां तक ही नहीं दिख रहे था ठीक है तो 2p power हम minus 1 लिख सकते हैं equal to e power minus bt upon 2m बन जाएगा और दोनों साइड हम log ले लेंगे देखो कैसे कैसे हम half lifetime निकाल रहे हैं एक एक step को देख लो क्यों कि आगे जो numerical हम बताएगा उसमें ताके solid हो जाए ठीक है तो taking log both side और एक दो formula याद रखना है कि log base e e का value जो है वो 1 होता है और जो भी इसको basically log कहते है ना लॉन e भी बिखो इसको ठीक है और log x पे power अगर m होता है तो m log x भी लिखते इसको ठीक है यह दो तीन formula है वागी तो समझना ही रहा है तो दोनों साइड लॉग लिखेंगे तो क्या लिखेंगे यापर से log नहीं log लिखेंगे रहे 2 पे power minus 1 equal to ln e पे power minus bt upon 2m हो जाएगा अब यह minus 1 इधर चलाएगा ln 2 equal to यहाँ से भी यह पूरा power over साब बहार जाएगा bt upon 2m बहार जाएगा तो ln e हो जाएगा यह ना ln e और ln e का value 1 होता है तो यह हमारे पास आगया minus से minus भी खतम हो गया तो ln 2 दिख रहा है यहाँ से bt upon 2m के जगह पे तो capital T का value जो आ रहा है वो साफ दिख रहा होगा ln 2 upon b upon 2m और ln t का value होता है 0.693 यह याद रख लो अब b upon 2m हमको दिखेगा यह हो गया हाफ लाइफ टाइम आफ एंप्लिटूड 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 के आधा होने का इतना समय लगे तुमको अगर b पता है m पता है तो भाई हमको t पता चल गया कितना समय में आधा हो जाएगा ठीक है और copy करो फिर अभी बहुत सारे आधेव करते रहेंगे ठीक ह कॉपी करते जाओ सिर्फ मजे दो ठीक है कितने देर के बाद energy or filter का आधा हो जाएगा तो हमको पता है कि हम कहींगे जब समय 0 था उस time पर energy जो था वह maximum था जो कि E0 था जब समय आधा हो जाएगा टी हाफ हम इस पते हैं हाफ लाइटाइम कहते है और energy जो है वह पूरे energy का आधा रहा जाएगा energy कम हो रहा है क्योंगे decrease कर रहा energy और हमको पता energy बराबर है इनौड एपर पावर माइनस बी टी अपॉन नहीं होता यहाँ पर सिपर हम हो जाता है same as energy की ज़र्ण पर क्या लिए जितना था उसका आधा इनौड बाइटू इनौड इपर पार माइनस एंडी टी अपॉन तो से में सॉल्व करेंगे वैसे ही जैसे हम लोग वने पीछे किया था यहां से टी अब्रेज जाएगा ln2 upon b upon 1 2m3 यहां पर m आजाएगा same as ठीक है इतना इसका half life time हो गया ठीक है अगर हमको कहेगा one third बताओ तो cm is e naught by 3 लिख देंगे लॉन 3 आजाएगा बहुत बड़ा इसुने है समझ में रहा है बाद ना तो जैसे जैसे बोलेगा हम उस तरह से करते चले जाएगे ठीक है एक जो condition बनता है वह होता है हमारे पास average life average life of amplitude ठीक है इसका मतलब क्या होता है कि जब समय 0 है हमको पता है amplitude तो यह नौड है हम कितना समय में पूरा amplitude जो है zero नहीं हो जाएगा ए नौड ऐ हो जाएगा ए पता है नहीं का विलो यह इतना रहा जाएगा मतला आधा नहीं है आधा से जादा हो गया तो समझ रहेते हैं खतमी हो गया यह पूरा पूरा जीरो नहीं होसता ठीक है तो यह not by e बोलते हैं उसको इसको कहते हैं average life of amplitude, ठीक है, इसी से हम लोग फिर energy का भी average life निकाल लेंगे, same as करते हैं, क्या होता था, पेजर पढ़े जाने, a equal to a naught e power minus bt upon 2m था न, एक जाब लिखते हैं, a naught by, यहां दें किसी को दिकत, a naught से naught कट गया, और यहां से साफ दिखेगा, e power minus 1, is equal to e power minus में, bt upon 2m दिखेगा, ठीक है, और exponents बराबर हो गए, तो उपर उपर भी बराबर हो जाएगा, यानि कि साफ साफ दिख रहा होगा यहां पर से, 1 equal to, t के जगह पर यहां पर लिख देता है, ताव लिख देते हैं, यहां पर भी t के जगह पर टाव लिख देते हैं, तो bt by 2m, यह नहीं समझा, दो को बेस से में पावर तो सेम हो कही न, ठीक है, तो टाव का वैल्लू क्या आगिया, 1 upon b upon 2m आगिया, नहीं आगिया, basically 2m upon b आगिया, इसका average life, और अगर average life इतना आ रहा है, और किसका, amplitude का, तो हम निकाल सकते हैं यहां से ही, यह दो सारे formula याद कर लो, जदा बेटर है, अगर नहीं याद रहे तो भई निकालने आ जारा चाहिए अब तक, ठीक है, एक ही चीज़ को हम बार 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 लिख रहे हैं, ताकि लिखो घर में भी बैटे कर किसके पूरा का पूरा, ठीक है, कर, average life of energy, यानि कि energy पूरा-पूरी लगबग खतम होने में, लगबग पूरा-पूरी खतम होने में कितना समय लगेगा, तो से में सी राज़ी हम फरॉन लिख सकते हैं, M upon B, है न, जैसे 2M upon B था तो वहाँ पर M upon B बन जाएगा, इतना बन गया average life of energy, ठीक है, चलो पहले कॉपी कर लो यह सारा चीज़ को, अभी हम थोरा से समप कर देंगे, उसके बाद इस वीडियो को खतम कर देंगे, ठीक है, तो अभी देख हम लोगा ने क्या-क्या सीखा, सब तो सीखी लिए, कुछ बचा थोड़े ने, बस यही थोरा से हम फिर से रिकॉल कर दे रहे है, कि अगर कोई oscillator है हमारे पास, सपोज करते हैं, यह हमारा spring mass system है, और हम सपोज करते हैं, एक container में हम इसको डाल दीए, इसमें पानी है, बिसकस force यहाँ पर लग रहा है, जिसके कारण से यहाँ पर जो बिसकस force लग रहा है, वो हमारे पास minus BV आ रहा है, तो external force हो यह आ गया, तो हम यह कहेंगे, कि जो यहाँ पर F1 है, पलस में F2 है, यह इसका MA दे देगा, F1 जो है, वो KX restoring force हो गया, BV इसका damping force हो गया, और mass into acceleration हो गया, इन सबको अगर हमने यहाँ solve किया, है ना, इसको हम पूरा differential, even differential equation बनता था इससे, क्या बनता था differential equation, D square X upon DT का square into MA हो गया, पलस में BV, तो B into DX upon DT, पलस में KX equal to 0, है ना, यह इसका differential equation बन गया, और हम जब इसको solve किया, X बराबर क्या मिला हमको, A naught E पे पार माइनस में B T upon 2M, sin omega dash T, पलस में 5 बन गया, ठीक है यहाँ तक, और omega dash का value जो बना, वो था root over K upon M, माइनस में B upon 2M का whole square आ गया, जो frequency था, वो था हमारे पास, 1 upon 2 pi, root over K upon M, माइनस में B upon 2M का whole square, अभी यह हमारा frequency बन गया था, amplitude is the function of time भी आया था, amplitude कितना आया था, A naught E पे पार माइनस में B T upon 2M आ गया था, energy जो आया था, भी हम लोग लेकर निकाला था, आपर E naught E पर पावर माइनस B T upon M आया था, जो कि half of K A square E पर पावर माइनस B T upon M के बराबर दाशी को में E naught भी लिखा था, इतना सारा ही चीज़, हम लोग अभी ने, हम लोगों ने भी पढ़ा है, कुछ और conditions भी सीखे थे, कि अगर यह positive हो जाएगा, इसका मतलब है, कि पहला तो लिख देते हैं, K upon M, sorry, पहला चीज़ देखे थे, B square अगर बड़ा हो जाए, है ना, B square अगर छोटा हो जाए, 4 M K से, है ना, अगर यह छोटा हो जाएगा, इसको हम कहते थे, ओभर damping है यह, ओभर damping condition है, और अगर यहाँ पर B square बराबर हो जाए, 4 M K के, ठीक है, एक सकेंड, एक सकेंड, यह बड़ा था, B square बड़ा हो जाए, 4 M K के, तो यह ओभर damping condition हो जाएगा, तब तो यह positive हो जाएगा, और by equal to हो जाएगा, 4 M K, तो यह हमारा critical damping बनेगा, और अगर B square छोटा हो जाए, 4 M K के, तो यह हमारा under, टक टक टक, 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 damping condition कहलाएगा, ठीक है, तो यह तीनों condition में सीखे, तो ओभर damping में क्या था, एक body हमारा, सिर्फ maximum amplitude तो पहुँचा, और उसके बाद फिर mean position ही आ गया, सब लंबे समय के बाद, critical damping में तुरंत आ गया, energy suddenly increase कर गया, सारा energy खतम हो गया, oscillator के पास, और तीसरा condition, जो under damping condition है, जो हमारे syllabus का हिस्सा था, इसमें amplitude दीरे-दीरे करके घड़ता चला गया, घड़ता चला गया, घड़ता चला गया, इसके हर एक aspects पर बात कर चुके है, के amplitude कहां कहां पर कितने समय पर कैसे depend करेगा, वह भी निकाल रहा है, किस समय पर position भी हमको दिख रहा है, अगर हमको इसको differentiate करना पड़ेगा, तो हम अगर differentiate कर सकते हैं, कर लेंगे, तो हमको इसका velocity में जाएगा, उतना कुछ analysis में नहीं जाएगा, advance में काफी है, ठीक है, पूरा का पूरा इस पूरे theory के उपर सिर्फ numerical रहेगा, सारे numerical हम कोशिस करेंगे, cover करने का, ठीक है, और भी कुछ 12 के भी topic के numerical होंगे, उस वरी देखेंगे, तो पहले यहाँ ते copy कर लो, ठीक है, ठीक है, ठीक है, तो कोशिस करो सीखने का, ज्यादा-ज्यादा mathematical भी होने का physics, उतना भी, आएसे ही पढ़ने जुकर फादा थोड़ी नहीं, ठीक है, mathematics भी लगा, अच्छे-च्छे derivation भी करो, तो ज्यादा मज़ा आता है, ठीक है, तो copy करते है, ठीक है, और अगले वीडियो की तरफ बढ़ते है, ठीक है, बाई-बाई, और stay home, stay safe.